हमेशा याद रखिए, शब्द गुरु हैं और विचार शिष्य हैं। कर्म योग के सहयोग से ही बनता है भविष्य। नमस्कार, मैं हूं मोहित Kamal Shrimali, आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और आज के राशिफल में। आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं देना चाहूंगा जिनका आज जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की। आज तारीख 13 अप्रैल 2022 है और दिन बुधवार का है। आज के विशेष उपाय में बृहस्पति के मीन राशि में प्रवेश से आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है, आपके लिए शुभ है या अशुभ है, ये इस एपिसोड के अंत में बतलाऊंगा। ये ध्यान रखिएगा, जो आपको यहाँ पे बता रहा हूँ वो काफ़ी शॉर्ट वर्जन है, इसमें उपाय भी नहीं है, इसमें क्या आपको फाइनेंशियली ट्रबल्स देखने पड़ सकते हैं, फैमिली लाइफ में क्या ट्रबल आ सकते हैं, इन्वेस्टमेंट्स आपको कहाँ करने चाहिए, इसकी जानकारी आज के एपिसोड में नहीं मिलने वाली, पर इसके लिए एक अलग से पूरा एपिसोड बनाया गया है, तो वो आपको देखना ज़रूरी है कि उसमें आपकी राशि अनुसार आपको सब कुछ बताया गया है, हर सेक्टर पे आपके साथ में बात की गई है, उसी के साथ में उपाय भी बताए गए हैं। पंचांग की बात करते हुए आगे बढ़ते हैं। संवत दो हज़ार उन्यासी का चैत्र शुक्ल पक्ष चल रहा है, द्वादशी तिथि है, मघा नक्षत्र है, सुबह के नौ बज के छत्तीस मिनट तक, जिसके बाद में पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र आरंभ होगा। सिंह राशि का आज के दिन चंद्रमा रहने वाला है। राहु काल दोपहर के 12 बजे से लेके 1:30 बजे तक रहेगा। वहीं पे शुभ चौघड़िया मुहूर्त जो है वो आज के दिन सुबह के छह बज के बीस मिनट से नौ बज के बीस मिनट तक मिलेगा और फिर वापस शाम को चार बज के पचास मिनट से छह बज के बीस मिनट तक आपको मिलने वाला है। पूर्व दिशा और दक्षिण दिशा में अगर आप यात्रा करने वाले हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा शुभ साबित हो सकती है यात्रा, पर वहीं पे उत्तर दिशा में यात्रा किए तो जितनी ज़्यादा पूर्व और दक्षिण में आपको मुनाफा देखने को मिलेगा, उतना ही ज़्यादा उत्तर दिशा में नुकसान देखने को मिल सकता है। दिशाशूल दोष के लिए आज के दिन तिल खा करके आप अपनी यात्रा आरंभ कीजिएगा अगर आप उत्तर दिशा में यात्रा करते हैं तो। आज के दिन सूर्योदयकालीन कुंडली में आश्रय योग, संख्या पाश योग, शश महापुरुष योग, गज केसरी योग, कलद्रुम योग, केंद्र त्रिकोण राजयोग, अभयचर योग, भारती योग जैसे राजयोगों का साथ मिलने वाला है। अगर आप आकर के अपनी कुंडली स्वयं दिखाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आप आमने सामने बैठ करके अपनी कुंडली पर डिस्कशन करें, तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि 6 तारीख से लगातार 12 तारीख तक हम महाराष्ट्र के टूर पे थे। इसमें पुणे भी आया है, नागपुर भी आया है, मुंबई भी आया है। तो अब वापस से 22 तारीख को हम दिल्ली आने वाले हैं।
अगर आप दिल्ली में मिलकर के अपना कुंडली विश्लेषण करवाना चाहते हैं तो जल्द से जल्द अपने अपॉइंटमेंट ज़रूर नोट करवाइएगा, क्योंकि लिमिटेड स्लॉट्स ही हैं। जब वो स्लॉट्स ख़त्म हो जाएंगे तो उसके बाद में वापस आपसे मिलना मई के महीने में ही पॉसिबल होगा। अब बात करते हैं आज के राशिफल की और सबसे पहले बात करूंगा मेष राशि की। मेष राशि के लिए राशि भाव से फिफ्थ हाउस में चंद्रमा है, आज सिंह राशि का चंद्रमा है, प्रत्यारी तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 24 डॉट्स, जो आज की सिचुएशन को आपके लिए सिर्फ और सिर्फ 33% सपोर्ट का बनाते हैं। ऐसे में आज के दिन मेंटली टॉर्चर होना, चिंतित रहना, बच्चों की बीमारी को लेके, खुद के फाइनेंशियल सिचुएशन को लेके, अपने काम धंधे को लेकर के आप बहुत ही ज़्यादा चिंतित रहेंगे। आज के दिन आप जो फाइनेंसेस हैं ज़्यादा खर्च करने के कारण उसमें भी समस्या देख सकते हैं, आपका जो बैलेंस है वो एक तरफ से बिगड़ सकता है। जो भी भारत के बाहर गैम्बलिंग का काम करते हैं, जुआ खेलते हैं, सट्टा खेलते हैं, तो उनके लिए आज का दिन नेगेटिव है, हानियों का भरा है। ऐसे में लॉसेस आपको ज़्यादा उठाने पड़ेंगे। जो आप सोच रहे थे कि ऐसे सट्टा खेलने से आपको फ़ायदा हो जाएगा, तो नहीं होने वाला। आज के दिन कोई भी यात्रा करते हैं तो यात्रा में नुकसान देखने को मिल सकता है और ऐसे में कोई बहुत ही इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, कोई बहुत ही इंपॉर्टेंट फाइल है, वो आपके हाथों से गुम सकती है, जो कि आपके लिए ट्रेड सीक्रेट था। ऐसे में शुभ रंग जो है वो रहेगा आपके लिए डार्क ऑरेंज कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर वन। अब बात करते हैं वृषभ राशि की, तो राशि भाव से फोर्थ हाउस में चंद्रमा है, पर संपत तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 24 डॉट्स आज को 67% सपोर्ट का बनाते हैं। ऐसे में परिवार से अशांति महसूस करना, उनसे कलह कलेश हो जाना, किसी बात को लेकर के डिस्कशन करने बैठे थे आर्ग्यूमेंट में बदल जाना, बहुत ही ज़्यादा गर्मा गर्मी हो जाना, यह आपको देखने को मिल सकता है। हेल्थ वाइज हीट वेव से परेशान होना, गर्म सांसों से परेशान होना, बॉडी का ड्रेन होना, एनर्जी ना रहना और ऐसे में अच्छे से परफॉर्म ना कर पाना, ये आपको देखने को मिल सकता है। माता जी की सेहत को लेके आपको चिंता ज़्यादा रहेगी और ऐसे में अपने आसपास के लोगों पे शक करते हुए ज़्यादा नज़र आएंगे कि कहीं जो आपको नुकसान हो रहे हैं वो आसपास के लोगों की वजह से ही तो ना हो रहे हों। आज के दिन अपने दाम्पत्य जीवन में भी बहुत सोच समझ करके, बहुत विचार करके फिर कुछ बोलिएगा। शब्दों का चयन जो है बहुत सोच समझ करके कीजिएगा, वरना बिना बात बहुत बड़ी समस्याएं आपको झेलने को मिल सकती हैं। हेल्थ वाइज भी आज के दिन परेशानी है। शुभ रंग ऐसे में रहेगा नेवी ब्लू कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फोर। अब बात करते हैं मिथुन राशि की, तो मिथुन राशि के लिए राशि भाव से थर्ड हाउस में चंद्रमा है, अधिमित्र तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 32 डॉट्स हैं, जो आज के दिन को आपके लिए 100% पॉजिटिव बनाते हैं। तो धन संपत्ति का लाभ मिलना, अच्छे कपड़े खरीदना, शॉपिंग पे जाना, गोल्ड खरीदना, डायमंड खरीदना, ये आज के दिन देखा जा सकता है। अब कई लोग बोलते हैं कि हमारी ज़िंदगी में तो जॉब ही नहीं आ रही, आप बोल रहे हो कि पैसे कमाएंगे, हमारे पास में तो इन्वेस्टमेंट भी नहीं है। तो ऐसे में ध्यान रखिए, ये उन लोगों की बात की जा रही है जो कुछ काम करते हैं, जो ज़िंदगी में कुछ मेहनत कर रहे हैं, जो हाथ पे हाथ धर करके बैठा हुआ है, मान चुका है कि जो हार चुका है, तो उसके लिए ना ही ज्योतिषी कुछ कर सकता है, ना ही परमात्मा स्वयं उतर करके कुछ कर सकता है।
तो ऐसे में अगर आप हार चुके हैं और आप मान चुके हैं कि आप हार चुके हैं, तो ऐसे में ये एपिसोड देखने की गलती आप मत कीजिएगा। आज के दिन सेल्फ कॉन्फिडेंस से भी आप भरे रहेंगे, कोई भी काम कर रहे हैं उसमें सफलता ज़रूर मिलेगी। इमोशंस आप में आज के दिन ज़्यादा जागरूक रहेंगे। चाहे अपने आसपास के लोगों की दर्द की बात कीजिए या फिर किसी के सक्सेस की बात कीजिए, तो बहुत ही ज़्यादा इन्वॉल्व होकर के आप सामने वाले के लिए कुछ करने की कोशिश करेंगे। हेल्थ वाइज कोई समस्या देखने को नहीं मिलने वाली। अट्रैक्शन में आकर के दोस्ती उल्टा और करेंगे और प्रॉफिट्स आज के दिन अच्छे कमाएंगे। शुभ रंग ऐसे में रहेगा आपके लिए मजेंटा कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 8। अब बात करते हैं कर्क राशि की, तो कर्क राशि के लिए राशि भाव से सेकंड हाउस में चंद्रमा है, शेम तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 24 डॉट्स हैं। आज का दिन आपके लिए 67% सपोर्ट का है। ऐसे में कंफ्यूजन ज़्यादा होना, जो भी काम कर रहे हैं उसमें उलझने ज़्यादा देखना, पर ध्यान रखिएगा उलझन आने से या तो फिर ज़्यादा रोड़े अगर आ रहे हैं आपके काम में, कोई अटका रहा है, तो ऐसे में मन मत हारिएगा, काम करने से मत पीछे हटिएगा। ध्यान रखिए आज का दिन आपके लिए नेगेटिव है, पर कल का दिन वापस पॉजिटिविटी आपके लिए आ रही है। तो ऐसे में जो मेहनत की है उसका एक साथ में आपको फल मिलना ये देखने को मिल सकता है। बिना बात के खर्चे करते हुए भी नजर आएंगे, बिना बात की यात्राएं करते हुए नजर आएंगे। मोटिव आपके पास में कोई भी नहीं है, गोल कुछ भी नहीं है, पर ऐसे ही घूम रहे हैं, ये आज के दिन देखा जा सकता है। ऐसे ही समय में इंसान अपने आसपास के लोगों से दुश्मनी और मोल ले लेता है, कुछ गलत बोल देता है। कई बार ऐसा भी होता है कि मुंह पे सच बोलने से सामने वाला इंसान दोस्त की जगह दुश्मन बन जाता है। ये चीज़ आज आपको भी देखने को मिल सकती है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्लू कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 8। अब बात करते हैं सिंह राशि की, तो सिंह राशि के लिए राशि भाव से फर्स्ट हाउस में चंद्रमा है, पर विपत तारा का साथ है और अष्टक वर्ग में 26 डॉट्स। ये आज के दिन को 67% पॉजिटिव बना रहे हैं। तो भाग्योदय कारक स्थितियां ज़रूर है, आदर और सत्कार आपको ज़रूर मिलेगा, सरकार से सपोर्ट ज़रूर मिलेगा, कोई भी काम करेंगे उसमें सक्सेस भी मिलेगी, पर ऐसे समय में ही आसपास के लोग आपके ऊपर यहाँ पे शक का दायरा बढ़ाते हुए नजर आएंगे। आप किसी के लिए शक के दायरे में जाते हुए नजर आएंगे। सामने किसी को लॉस हुआ है पर वो शक आप पर करेगा, आपके ऊपर झूठे दोषारोप भी लगाएगा, उसको आप बाद में प्रूव करते रहिएगा ज़रूर, उसमें कोई परेशानी नहीं है, पर एक बार के लिए आपकी इज्जत पे, आपकी इमेज पे यहाँ पे कलंकित ज़रूर हो जाएगी। ऐसे में शुभ रंग जो है वो रहेगा आपके लिए ब्लेज कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 5। अब बात करते हैं कन्या राशि की, तो कन्या राशि के लिए ट्वेल्थ हाउस में चंद्रमा अधिमित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 34 डॉट्स। ये आपके लिए आज के दिन को 67% सपोर्ट का बनाते हैं, पर ध्यान रखिएगा ट्वेल्थ हाउस का चंद्रमा है, इसमें भाग्य का साथ नहीं मिलता।
तो आज के दिन हेल्थ वाइज अपने आप ही आज आपको ज़्यादा परेशानियाँ देखने को मिल सकती है। एनर्जी डाउन हो गई है, डिहाइड्रेशन महसूस हो रहा है, हेडेक ज़्यादा हो रहा है, माइग्रेन की प्रॉब्लम है, छाती में दर्द है, सांस लेने में समस्या है, पीठ में ज़्यादा दर्द है, ये परेशानियाँ आपको ज़्यादा परेशान कर सकती हैं। डर और बेचैनी का माहौल भी रहेगा, बिना बात के खर्चे करते हुए भी नजर आएंगे। गलत लोगों के ऊपर आज विश्वास करके उनको रुपए भी दे देंगे। चाहे कोई बहुत ही अच्छा मित्र था पर वो रुपए देने लायक नहीं है, उसकी इमेज ही ऐसी है दोस्त की कि जिसने उसको रुपए दिए हैं उसके बाद में उसने कभी रुपए वापस लौटाए नहीं। तो आज विश्वास में आकर के ऐसे दोस्त को भी रुपए दे देंगे और आपका रिश्ता खराब हो सकता है। अपने घर वालों के साथ में कोई विवाद हो सकता है, किसी बात को लेके मनमुटाव हो सकता है, एक दूसरे को कोई भी यहाँ पे एक्सेप्ट करने वाला नहीं है। खास तौर पे यहाँ पे पिता और पुत्र के बीच में मतभेद ज़्यादा होता हुआ आज के दिन नजर आ सकता है। शुभ रंग ऐसे में रहेगा आपके लिए ग्रीन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर एट। अब बात करते हैं तुला राशि की, तो इलेवेंथ हाउस का चंद्रमा संपत तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 26 डॉट्स, ये 100% पॉजिटिव बना रहे हैं। कोई भी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, इन्वेस्टमेंट को इनकैश करना चाहते हैं, कोई प्रॉपर्टी परचेज करना चाहते हैं, तो उसके लिए सबसे बेस्ट दिन है आज। जो भी काम करने वाले हैं उसमें सफलता ज़रूर मिलेगी। यहाँ पे प्रॉफिट्स आज के दिन ज़्यादा मिलेंगे। खासतौर पे जो मैं आपको बता रहा हूँ, इन्वेस्टमेंट्स को इनकैश करना या प्रॉपर्टी सेल कर लेना या प्रॉपर्टी परचेज कर लेना, तो इसमें आपको बहुत ही ज़्यादा भारी मुनाफा देखने को मिल सकता है। ऐसे ही समय में इंसान लिविंग स्टैंडर्ड में भी सुधार लाता है, जो भी हेल्थ वाइज प्रॉब्लम्स है उनसे भी छुटकारा पाता है। कोई भी कोर्ट केस चल रहा है, पुलिस केस चल रहा है, तो उससे भी अपनी पीछा छुड़वाता है। और ओवरऑल देखा जाए तो बहुत ही ज़्यादा तरक्की पूर्वक आज के दिन को बताने की कोशिश करता है, मेहनत पूरी करता है। शुभ रंग ऐसे में रहेगा आपके लिए मरून कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फाइव। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की, तो वृश्चिक राशि के लिए राशि भाव से टेंथ हाउस में चंद्रमा पर प्रत्यारी तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 28 डॉट्स आज के दिन को 67% आपके लिए पॉजिटिव बनाते हैं। तो ऐसे में कोई भी नए काम की शुरुआत करना चाहते हैं, नए व्यापार की शुरुआत करना चाहते हैं, नई लाइन खोलना चाहते हैं, तो ये सभी चीज़ें आपके लिए प्रॉफिटेबल सिद्ध हो सकती हैं। वहीं पे जो जॉब करने वाले हैं, जॉब करने वाले भी कोई भी नई चीज़ को इंट्रोड्यूस करना चाहते हैं, नए क्लाइंट्स लाना चाहते हैं, नए डीएसएस खोलना चाहते हैं, नए चैनल्स खोलना चाहते हैं, तो उसके लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छा दिन है। ओवरऑल सक्सेस ज़रूर मिलेगी, मेहनत ज़रूर करनी पड़ेगी, पर सक्सेस ज़रूर आएगी। ऐसे ही समय में परिवार का सुख मिलना, लाइफ पार्टनर से सुख मिलना, उनसे इज्जत मिलना, उनसे अप्रिशिएशन पाना, ये आपको देखने को मिलने वाला है। हर चीज़ के अंदर अधिकार जो जमाने की आपकी आदत है वो आज के दिन अप्रिशिएट की जाएगी। आप जो कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं उसको अच्छा माना जाएगा। सेटिस्फैक्शन भी मिलेगा, सेल्फ कॉन्फिडेंस से भी भरे रहेंगे। और ऐसे ही समय में आसपास के लोग आपके प्रमोशन की बात भी कर सकते हैं, आपके लिए कोई ऐसी बात कर सकते हैं जिसको सुन करके आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस और ज़्यादा बूस्ट हो। शुभ रंग ऐसे में रहेगा ब्लू कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सेवन।
अब बात करते हैं धनु राशि की, तो धनु राशि के लिए नाइन्थ हाउस में चंद्रमा वध तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 35 डॉट्स। ये आज के दिन को आपके लिए सिर्फ और सिर्फ 33% सपोर्ट का बनाते हैं। तो जो भी सरकारी काम करने वाले लोग हैं, सरकारी नौकर हैं या तो फिर जिनको हम बोलते हैं पब्लिक सर्वेंट्स हैं, तो उनको आज के दिन परेशानियां ज़्यादा फेस करनी पड़ सकती हैं। ऊपर से भी दबाव उनको देखने को मिलेगा और वहीं पे नीचे यानी कि हम जो सिविल्स हैं, हम सिविलियंस जो हैं, हमसे भी उनको परेशानियां ज़्यादा देखने को मिलने वाली हैं। ऐसे ही समय में आज आप जो काम करने वाले हैं, बिजनेसमैन हैं, बिजनेसमैन लोगों को भी आज के दिन लॉसेस देखने को मिल सकते हैं। घर में संतान से मतभेद हुआ, अपने पिता से मतभेद हुआ आपको देखने को मिल सकता है। काम कर रहे हैं उसमें रुकावटें ज़्यादा आएंगी, आसपास के लोग आपको कंफ्यूज करने की कोशिश ज़्यादा करेंगे, ऐसे नए नए चीज़ें आपके सामने रख दी जाएंगी जिनकी आपको कोई आइडिया ही ना हो। बिना बात के खर्चे भी करते नजर आएंगे। हेल्थ वाइज भी छाती में दर्द आपको फेस करने को मिल सकता है, सांस लेने में परेशानी हो सकती है। कोई यात्रा कर रहे हैं तो यात्रा सुखपूर्वक ना हो, सुविधाएं उसमें पूरी ना हो, तो वो आपको परेशान ज़्यादा करती हुई नजर आएंगी। शुभ रंग रहेगा ऑरेंज कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 4। अब बात करते हैं मकर राशि की, तो एट्थ हाउस का चंद्रमा है पर मित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 34 डॉट्स 67% सपोर्ट देते हैं। तो ऐसे में कानूनी मामले आपके अगेंस्ट में दर्ज होना, चोरी के झूठे इल्ज़ाम आप पे लगा देना, आसपास वाले कोई और गलती किया है पर आप पर हावी हो जाना, ये देखने को मिल सकता है। ऐसे समय में अगर किसी सामने वाले का झगड़ा चल रहा है, आप बीच में झगड़े को दबाने के लिए गए हैं या छुड़वाने के लिए गए हैं, तो उल्टा आपके साथ में हाथापाई हो जाए, इससे भी आपको सावधान ज़्यादा रहना पड़ेगा। आज के दिन गुस्सा भी ज़्यादा होगा, झुंझलाते हुए भी नज़र ज़्यादा आएंगे, आसपास के लोग प्रोवोक करने की ज़्यादा कोशिश करेंगे, तो अपने आप का पेशेंस जो है उसको बनाए रखिएगा, वरना बहुत ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम्स आपके लिए आ सकती है। ऐसे समय में लाइफ पार्टनर से बहुत ही सोच समझ करके बात कीजिएगा, चाहे झगड़ा भी हो जाए, सुबह सुबह कोई कहा सुनी हो गई है तो घर से निकलते हुए कुछ दो प्यार के बोल बोल करके निकल जाइए, ताकि सामने वाले का वापस मन बहल जाए। वापस जो भी गुस्सा है गुस्से को वहीं पे अंत करके फिर अपने काम पे रवाना होइए, ताकि खुशी के साथ में रवाना हो। क्योंकि इंसान जब घर के अंदर सुखी होता है तो बाहर कितनी भी समस्याएं हो उसको आराम से निपटा सकता है, पर अगर घर में ही दुखी है तो बाहर छोटी से छोटी समस्या भी उसके लिए राई का पहाड़ बन सकती है। शुभ रंग ऐसे में रहेगा आपके लिए ऑलिव ग्रीन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 2। अब बात करते हैं कुंभ राशि की, तो सेवेंथ हाउस में चंद्रमा मित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 28 डॉट्स। ये आज के दिन को आपके लिए 100% पॉजिटिव बनाते हैं। तो ऐसे में मैरिड लाइफ में तो सेटिस्फैक्शन मिलने ही वाला है, अपने लाइफ पार्टनर से भी आपको गेन मिलने वाला है, उनके नाम से कोई इन्वेस्टमेंट्स किए हुए हैं तो वहाँ से भी आपको अच्छा फ़ायदा मिल सकता है। और ऐसे समय में अगर आप और आपके लाइफ पार्टनर दोनों ही वर्किंग है तो लाइफ पार्टनर के इंसेंटिव आने से, बोनस आने से, सैलरी आने से कोई अगर फाइनेंशियल प्रॉब्लम चल रही थी तो वो भी आपके लिए सॉल्व आउट हो सकती है।
ऐसे ही समय में अलग-अलग सोर्सेज से इनकम जनरेट होती है, वाहन का सुख मिलता है, मान प्रतिष्ठा में वृद्धि देखने को मिलती है और कोई भी यात्रा करते हैं तो वो भी बहुत ज़्यादा सुविधाओं के साथ में आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। शुभ रंग ऐसे में रहेगा आपके लिए मजेंटा कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 9। अब बात करते हैं मीन राशि की, तो सिक्स्थ हाउस का चंद्रमा है, अष्टक वर्ग में 23 डॉट्स और वध तारा का 7, तो ये 67% पॉजिटिविटी देता है। तो जो भी काम कर रहे हैं उसमें सफलता जरूर मिलेगी, मेहनत ज़्यादा लगेगी, क्योंकि वध तारा है तो ऐसे में वध करता है, तो जो भी काम कर रहे हैं उसमें सफलता के लिए ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। धन लाभ होगा ज़रूर, पर पेशेंस बना करके रखना पड़ेगा। ऐसे समय में सौभाग्यशाली चीज़ें आपके साथ में होती है, अच्छे कोइंसिडेंसेस होते हैं, बहुत ही सौभाग्यशाली दिन और भाग्योदय वाला दिन रहने वाला है। ख्याति भी आपको देखने को मिलेगी, आपकी प्रशंसा भी होगी, आप जिस पोस्ट पे हैं वहाँ से ऊपर भी बढ़ेंगे, बड़े-बड़े लोगों से मिलना होगा जो आपको अप्रिशिएट करेंगे, आप अपना इंप्रेशन जो है उन पर बहुत अच्छे से छोड़ करके आ पाएंगे। ऐसे में सुख सुविधाओं में आपको भारी वृद्धि देखने को मिलती है। कोई भी यात्रा करते हैं तो उसमें सारी सुविधाएं मिलती है और सांसारिक सुखों की बात करें तो अव्वल दर्जे के मिलते हैं। तो ऐसे में ओवरऑल पॉजिटिविटी ही पॉजिटिविटी है, बस 33% आपसे यहाँ पे सपोर्ट या पॉजिटिवनेस ले ली जाती है, वो सिर्फ वध तारा के कारण। शुभ रंग ऐसे में रहेगा आपके लिए ऑरेंज कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 3। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। आइए अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय की कि बृहस्पति के मीन राशि में गोचर प्रवेश करने से आपकी राशि को क्या फायदा होगा और क्या नुकसान होगा। तो राशि अनुसार ही बात की जाएगी। यहाँ पे भी सबसे पहले बात करता हूँ मेष राशि की। तो मेष राशि वालों के लिए बृहस्पति के राशि परिवर्तन से संतान से अलग होना पड़ सकता है, संतान का डिस्टेंस एजुकेशन में जाना हो सकता है, आपको छोड़ करके कहीं नौकरी पे जाना हो सकता है, कहीं स्कूल कॉलेज में जाना हो सकता है, जिसके कारण उनसे अलग होना पड़े। यात्रा अगर स्वयं कर रहे हैं तो उसमें कष्ट होना आपको देखना पड़ेगा, धन ज़्यादा खर्च होता हुआ नजर आएगा, खर्चों में आपको वृद्धि देखने को मिलेगी। ऐसे में जो आपके कॉन्फिडेंट थे, विश्वास पात्र व्यक्ति थे, उनसे कलंक लगने की आपको यहाँ पे संभावनाएं ज़्यादा है। शरीर आपका अस्वस्थ रहेगा, सदाचार में बहुत कमी आ सकती है और व्यर्थ का झूठा उपदेश मनुष्य देता फिरता है ऐसे समय में। फिर आती है बात वृष राशि की। तो वृष राशि के जातकों को बृहस्पति के राशि परिवर्तन से धन और प्रतिष्ठा की वृद्धि देखने को मिलेगी, शत्रुओं की पराजय होती नजर आएगी और समस्त कार्यों में आपको सफलता मिल पाएगी। विवाह अथवा पुत्र जन्म का अवसर आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाला है और नौकरी में प्रमोशन हुआ या व्यापार में आपको इंक्रीमेंट हुआ, व्यापार में अच्छी सेल्स के कारण प्रॉफिट हुआ, यह आपको देखने को मिल सकता है। उत्तम सुख की आपको यहाँ पे प्राप्ति होती है। वैभव विलास के पदार्थ यानी कि लग्जरी आइटम जो होते हैं वो आपको गिफ्ट के तौर पे भी मिल सकते हैं और स्वयं भी अपने आप को गिफ्ट करते हुए नजर आएंगे। पुत्रों से तथा राज्य अधिकारियों से सुख की प्राप्ति आपको देखने को मिलेगी। शुभ कार्यों में रुचि और दाम्पत्य सुख की वृद्धि आपको देखने को मिलने वाली है।
फिर बात आती है मिथुन राशि की, तो मिथुन राशि वाले जातकों को बृहस्पति के राशि परिवर्तन से दीनता की प्राप्ति होती है, मान हानि तक की संभावना यहाँ पे उत्पन्न होती है और अन्न तथा धन की आपको हानि देखने को मिलती है। यहाँ पे विशेष सावधानी आपको रखनी है और ज़्यादा से ज़्यादा पेशेंस रखना है, संयम रखना है और सावधानी बरतनी है जो भी काम करते हैं उसमें। कर्क राशि वालों के लिए बृहस्पति के राशि परिवर्तन से धन में यानी कि पैसों में आपको वृद्धि देखने को मिलेगी। पुत्र जन्म का उत्सव होता है ऐसे समय में, भाग्य में विशेष उन्नति होती है, भाग्य का साथ मिलता है, राज्य में मान तथा पदोन्नति आपको देखने को मिलती है और जो भी काम करते हैं उसमें सफलता ज़रूर मिलती है और अपने भाइयों से सुख सहायता आपको प्राप्त होती है। ऐसे समय में इंसान स्वयं भी धर्म के कार्यों में रुचि ज़्यादा लेता है, ज़्यादा दान करने के अंदर अपने आप को ले जाता है। सिंह राशि की बात करें तो बृहस्पति के राशि परिवर्तन से बंधन, शोक, रोग, चोरों और राज्य की ओर से कष्ट प्राप्त होता है। कठोर वचन बोलने के कारण यह जातक तिरस्कार को प्राप्त करता है। यश की हानि होती है, नौकरी छूटने तक की नौबत आ जाती है और धन व्यापार में भारी हानि आपको देखने को मिलती है। शारीरिक कष्ट ऐसे समय में बढ़ जाता है, हेल्थ वाइज समस्याएँ ज़्यादा देखने को मिलती है, अपने ही देश में लंबी यात्राओं से आपको कष्ट मिलता है। और ऐसे समय में मॉनेटरी यानी कि अगर आप बोलें पैसों का आपको यहाँ पे संकट देखने को मिलता है, पैसों की कमी देखने को मिलती है, जो आपके बेसिक खर्चे हैं उसको भी आप पूरे करते हुए नजर नहीं आ पाते हैं। फिर बात आती है कन्या राशि की, तो बृहस्पति के राशि परिवर्तन से चिंता बढ़ जाएगी आपकी। चोरी का आपको ज़्यादा से ज़्यादा डर रहना पड़ेगा। आपके आसपास में जो आपका सामान है, जो आपका बहुत ही ज़्यादा कीमती सामान है, उसका चोरी हो जाना या तो फिर आपका बार बार ऐसा डरना कि ये सामान कहीं चोरी ना हो जाए, ये आपको डर सताएगा। राज्य के कर्मचारी यानी कि गवर्नमेंट ऑफिशियल्स जो हैं उनसे अनबन हो सकती है, उनसे ज़्यादा डर रहेगा। ऐसे ही समय में पैसा रहते हुए भी उसमें कमी का अनुभव करेंगे। जो आप बेसिक खर्चे करना चाहते हैं, जो आपकी लिविंग स्टैंडर्ड है, उसमें जो आपके पैसे हैं वो एक तरफ से पूरे हैं, पर जो आप सोच रहे हैं, अब जो आप ड्रीम करना चालू किए हैं कि अब मुझे ऐसी लिविंग स्टैंडर्ड चाहिए, तो उसके लिए आपको कमी लगनी शुरू कर देगी। ऐसे ही समय में जो रुपए आपके पास में आ रहे थे, जिस स्पीड में आ रहे थे, जो रोटेशन आपके पास में चल रहा था, उसकी स्पीड भी आपको कम होती हुई नजर आएगी और संतान के सुख की प्राप्ति आपको ऐसे समय में नहीं हो पाएगी और ऐसे समय में दाम्पत्य जीवन में भी परेशानियां देखने को मिलेंगी। तो आइए अब बात करते हैं तुला राशि की। तो तुला राशि के लोगों को यहाँ पे परेशानी ज़्यादा देखने को मिलने वाली है, कन्फ्यूजन ज़्यादा इस समय में रहेगा। रोग, शोक और धन के दुरुपयोग से आपको क्षति का भय रहेगा। ऐसे समय में स्टूडेंट्स को जहाँ पे उनका मेन फोकस होना चाहिए, जो स्टूडेंट्स का मेन काम है पढ़ाई करना, उसके अंदर ध्यान न रह करके बाकी हर जगह पे रहने वाला है।
ऐसे समय में बिजनेसमैन जो हैं, यहाँ पे बिजनेसमैन का मतलब सिर्फ टाटा, अंबानी और बिड़ला नहीं होते, जो भी काम स्वयं का करता है, जो भी स्वयं का मालिक है, चाहे आप गेम स्टोर चलाते हैं, आपकी खुद की किराने की शॉप है, आप कोई टपरी चलाते हैं, ठेला चलाते हैं, तो आप स्वयं के मालिक ही हैं, आप व्यापारी ही कहलाएंगे। तो ऐसे में आपको यहाँ पे ज़्यादा सावधानी रखने की ज़रूरत है अपने काम को लेकर के। कोई भी नया काम आपको हाथ में लेने से यहाँ पे रोकना पड़ेगा, स्वयं को रोकना पड़ेगा। अगर ऐसे थॉट्स आते हैं तो गलती से भी आगे मत बढ़िएगा। कुछ गलत डिसीजंस लेकर के आपको पछताना भी पड़ सकता है और ऐसे में आपको रुपये पैसों का लॉस भी देखना पड़ सकता है। वृश्चिक राशि के लोगों को बृहस्पति के राशि परिवर्तन से सुख और आनंद में यहाँ पे वृद्धि देखने को मिलेगी। जो भी काम करते हैं उसमें सफलता ज़रूर मिलेगी। और ऐसे ही समय में प्रमोशन की बात अगर करें, जो नौकरी करते हैं या फिर जो बिजनेसमैन है या जो फैमिली मैन है, फैमिली मैन को अपने रिलेशनशिप में प्रमोशन की बात करें तो जैसे पिताजी हुए दादाजी बन जाते हैं, तो ये देखने को मिल सकता है। व्यवसाय में उन्नति देखने को मिलती है और कोई स्थिर लाभ आपको ज़रूर मिलता है, कोई एक ऐसा सोर्स ऑफ इनकम मिलता है जहां से कंटिन्यूस फ्लो आपको मिलने वाला है। ऐसे समय में घर में मांगलिक उत्सव भी देखने को मिलते हैं। संतान के जन्म की संभावना यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा प्रबल होती है। और बुद्धि की बात करें, सूझबूझ की बात करें, यहाँ पे आपके पर्सनल इंटेलिजेंस की बात करें, अपने पर्सनल लिविंग स्टैंडर्ड की बात करें, तो उसमें भी वृद्धि देखने को मिलती है। फिर बात आती है धनु राशि की, तो धनु राशि के जातकों को बृहस्पति के राशि परिवर्तन से मन में अशांति व्याप्त होगी, धन में और यश की हानि उठानी पड़ेगी। यहाँ पे जो लोग आपके रास्ते में रोड़े अटकाते हैं उनसे कष्ट ज़्यादा मिलेगा। और ऐसी समय में अपना जहाँ पे आप रहते हैं तो वहाँ से ट्रांसफ़र हो जाए या तो फिर आपको अपना स्थान छोड़ करके जाना पड़े तो उससे बहुत ही ज़्यादा आघात पहुँच सकता है। ज़मीन जायदाद में और परिवार के सदस्यों का यहाँ पे आपको सुख नहीं मिल पाता। और ऐसे ही समय में गवर्नमेंट के नोटिस से या फिर पुलिस कर्मियों से या फिर जो भी गवर्नमेंट ऑफिशियल हैं उनसे आपको बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती हैं। फिर बात आती है मकर राशि की, तो मकर राशि के जातकों को यहाँ पे राशि परिवर्तन से हेल्थ के अंदर बहुत ज़्यादा परेशानी देखने को मिलेगी। अपने फैमिली से बहुत ही ज़्यादा झगड़ा उनका रहेगा। रोज़गार में डेली की कोई ना कोई प्रॉब्लम उनको देखने को मिलने वाली है। उनके जो बॉसेज हैं वो कैसे भी करके उनको परेशान करेंगे या फिर उनके सहकर्मी जो हैं वो उनको परेशान करते हुए नजर आएंगे। ऐसे समय में इंसान नौकरी छोड़ भी देता है और अगर ना छोड़े तो छूट जाने की संभावनाएं भी ज़्यादा रहती है, तो इस पे ज़्यादा ध्यान देना है। ऐसे ही समय में गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को लेके या जो गवर्नमेंट के लिए काम करते हैं उनका विरोध देखने को मिलता है, आपको उनका सपोर्ट नहीं मिलता। चाहे आपका कोई बहुत ही अच्छा मित्र है पर वो भी ऐसे समय में आपका सपोर्ट करता हुआ नज़र नहीं आएगा।
जो मित्र हैं, बहुत अच्छे मित्र हैं, हमेशा आपका साथ देते थे, वो आपके लिए कुछ ना कुछ गलत कर बैठेंगे, आपके लिए खड्डा खोदने का काम करेंगे और धन और मान सम्मान की हानि भी आपको देखने को मिलेगी। और कोई भी यात्रा करेंगे तो यात्रा में आपको यहाँ पे लॉसेज उठाने पड़ सकते हैं। अब कुंभ राशि की बात करें तो कुंभ राशि वालों के लिए यहाँ पे इनकम नए नए सोर्सेज से आती हुई नजर आएगी। फैमिली में सुख और समृद्धि बढ़ती हुई नजर आएगी। घर में विवाह और पुत्र का आपको सुख प्राप्त हो सकता है। शत्रुओं से विरुद्ध कार्य करने को आवश्यकता आपको नहीं पड़ेगी, उनसे उल्टा यहाँ पे हाथ मिलाने वाली बात हो जाएगी। यहाँ पे जो आप हैं तो आपको अपने नाम में बहुत ही ज़्यादा वृद्धि देखने को मिलेगी। आपका नाम हर तरफ फैलेगा, काफ़ी ज़्यादा आपको अप्रिशिएट किया जाएगा। ऐसे समय में आसपास के लोग आपको अप्रिशिएट ज़्यादा करेंगे। ऐसे में गाड़ी खरीदना हुआ या तो फिर कोई भी बड़ी एसेट खरीदना हुआ, चल संपत्ति जिसे बोलते हैं, उससे आपको यहाँ पे वृद्धि देखने को मिलेगी और कैश प्रॉफिट ज़्यादा होते हुए नजर आएंगे। फिर बात आती है मीन राशि की, तो मीन राशि के जातकों को बृहस्पति के राशि परिवर्तन से भय और मान सम्मान की हानि होती हुई नजर आएगी। रोजगार और व्यवसाय में विघ्न और बाधाएं देखने को मिलेगी। सरकारी भय और मानसिक व्यथा आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी। जो भी काम करते हैं उसमें डीले ज़्यादा होगा। जो आपने टाइमलाइन सोच रखी है, जो आपने कमिटमेंट्स दे रखे हैं, उस कमिटमेंट्स को पूरा नहीं कर पाएंगे। और यात्रा अगर करते हैं, कोई भी ट्रैवल करते हैं, चाहे फैमिली के साथ में करें या प्रोफेशनल तौर पे करें, तो दोनों ही तरफ आपको प्रॉब्लम्स ज़्यादा फेस करनी पड़ेगी। ऐसे समय में सुख यहाँ पे बहुत कम होगा और भारी खर्चों के कारण यहाँ पे फाइनेंशियल ट्रबल्स आपको बहुत ज़्यादा झंझोड़ करके रख देंगी। इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखिएगा, ध्यान रखिएगा जो मैंने आपको यहाँ पे राशिफल ये बताया है, ये बहुत शॉर्ट में बताया है। सारे के सारे जो एस्पेक्ट्स हैं वो इसमें नहीं बताए गए हैं। जो उपाय हैं, दस तरीके के उपाय आप कर सकते हैं जहां पे रुपए खर्च करने से एक भी रुपए खर्च ना करना हो, मंत्र जाप से लेके हवन करना हो, तो ये सभी उपाय जो हैं वो इसी एपिसोड में आपको बताए गए हैं जो बृहस्पति का राशि परिवर्तन का वीडियो बनाया गया है। ध्यान रखिएगा, वो आपको देखना ज़रूरी है। यहाँ पे जो ये आपको बताया हूँ बहुत शॉर्ट में बताया हूँ ताकि इंसान को मालूम चले कि है क्या, मेरे साथ में होने क्या वाला है। जिस तरीके से आप Daily rashifal हर रोज़ देखते हैं, आपको मालूम चलता है कि आने वाला दिन आपको किस तरीके से बिताना है, तो उसी तरीके से राशिफल गोचर जो होते हैं ये आपको देखने ज़रूरी हैं ताकि आप ये मालूम कर सकें कि इस राशि से या फिर इस ग्रह के गोचर से मेरी राशि पे क्या प्रभाव पड़ेगा और जो प्रभाव पड़ेगा उसका मैं किस तरीके से समाधान ढूंढ सकता हूँ। हमेशा की तरह यही प्रार्थना करूंगा कि आप और आपका परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे, सुरक्षित रहे। घर में बड़े बूढ़ों का साथ और आशीर्वाद हमेशा आपके ऊपर बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।